नमस्कार आप देख रहे हैं लालू परसाद यादों को ले करके जारखंड हाई कोट में फैसला आना है इधर बिहार विधान सबा में लालू परसाद यादों को ले करके सवाल उठ रहे हैं जब मीडिया के तरफ से उनके बारे में ददन पालवान जो की जदियू के विधायक है उनसे पूछा गया तो ददन पालवान ने कहा कि 15 साल तक लालू परसाद यादों ने मलाईक आई है बिहार में आश किया है मौच किया है और अब वो जेल भुगत रहे हैं जेल खट रहे इसके साथे साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो पशू चारा गोटाले की वज़े से मर गये उन पशू का पाप लालू परसाद यादों पे पढ़ रहा है यही वज़ा है कि वो इतनी परशानी में आप सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं ददन पालवान उनका हम मुर्ती बनाने का काम किये करीब गरीब लोगों से पैसा लेकर चंदा लेकर आप मुर्ती नहीं लगने दिये मुर्ती बना हुआ है मुर्ती हिंदूस्तान के सबसे बड़ा 56 पित की मुर्ती है जो करीब करीब 50 टन पितल की मुर्ती है वो लालू परसाद लागने नहीं दिये वो जलन हुआ आउए जादो का तो कोई काम ही नहीं किये इनके राज में जादो की जितना हत्या हुआ है आप कोई सीमा नहीं बच और हमारे गाये और जो हमारा जानते हैं कि आप पशू पालन गोटाला हुआ जिसमें लाखो लाख गाये मर गई जिसके पराचित पाप से आज लालू परिवार जेल रहा है और लालू जी जेल है तो आपने ददन पहलवान को सुना लालू परसाद यादो एक तरफ जहां प्रोटीन बहरा है तो दूसरी तरफ विहार विधान सभा में उनके उपर निशाना साधा जा रहा है कहा जा रहा है कि वो परशानी में इसलिए हैं क्योंकि जो पशूओ का चारा उन्होंने खाया है चारा गोटाले में उससे पशू भूखे मर गए और उसका जो पाप है लालू परसाद यादों को लग रहा है ऐसा ददन पालवान कर इसके साथी साथ उन्होंने ये भी कहा है कि बिहार में 15 साल तक लालू परसाद यादों ने बहुत मौच किया है और अब उनके सभी जो पाप है वो खुल करके सामने आ गए हैं जाहिर सी बात है कि लालू परस पर लालू परसाद यादो को बेल मिलती है या फिर नहीं लेकिन उससे पहले बिहार विधान सबा में सवाल पूछे जा रहे हैं। पर लालू परसाद यादो को पसुओ को मरने का पाप लगा है। झालू परसाद यादो को बेल मिलती है।